दोस्तों, आपने होटल में मंचूरियन इडली ड्राई या इडली ड्राई खाया होगा, जो कि बहुत ही टेस्टी लगता है। चखने के लिए भी ये बहुत ही अच्छी फास्ट फूड डिश है। और हमने पिछले वीडियो में इडली सांभर बनाना सिखाया था, हमने पिछले वीडियो में इडली बनाना सिखाया था, तो आप वह वीडियो स्क्रॉल करके देख सकते हैं कि आपको घर पे बाजार से भी अच्छी इडली कैसे बनानी है। यहाँ पे इडली बनाने के बाद की बात हो रही है। अब हमें मंचूरियन इडली ड्राई बनाने के लिए इडली चाहिए होंगी। इडली पहले से ही बन रखी है, आप देख सकते हैं। अब हमें करना ये है कि हमें इडली को चाकू से काट लेना है, उसके छोटे-छोटे पीसेस इस प्रकार से काट लेने हैं। एक इडली से 6 से 7 पीस कट जाएंगे। तो आप देख सकते हैं इडली कितनी सॉफ्ट है और चाकू से बहुत ही आसानी से इसके पीसेस कट रहे हैं। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं पीसेस काटना है कि आपके पीसेस टूटे ना, और उनका शेप भी जो है आप हिसाब से काट सकते हैं। इस प्रकार से आप काटेंगे तो आसानी होगी, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। पूरी इडली को काटने के बाद हमें एक फ्राई पैन लेना है या एक कढ़ाई लेनी है, उसे हमें गैस में गरम करना है। अगर आप कहीं पर जंगलिंग कर रहे हैं तो आप वहाँ पे कैंपेनिंग कर रहे हैं तो आप चूल्हे में भी या लकड़ी की आग में भी इसे बना सकते हैं। और इस प्रकार से आपको एक फ्राई पैन या कढ़ाई लेने के बाद उसमें थोड़ा सा ऑयल डालना है। ऑयल जो भी आप अपने घर में यूज़ करते हैं, अपने किचन में यूज़ करते हैं, वह आप डाल सकते हैं। और थोड़ा सा ऑयल डालने के बाद हमें अपनी इस कढ़ाई या फ्राई पैन में वो सारी कटी हुई इडली डाल देनी है जो हमने पहले काटी थी। तो आप देख सकते हैं यह इडली यहाँ पे डाल दी जा रही हैं। और बाज़ार में आपने ये जो मंचूरियन इडली ड्राई खाया होगा ये बहुत ही महंगा मिलता है और क्या पता वो कैसे बनाते हैं, इडली कितनी बासी होती है या कितनी दिन पुरानी होती है, इसका अंदाज़ा आप लगा नहीं सकते। अंदाज़ा आपको 2-3 दिन बाद लगता है जब आपका पेट खराब होता है, आपको ध्यान भी नहीं रहता है कि किस वजह से पेट खराब हुआ, क्योंकि आप डेली तो बाहर खा रहे हैं। तो आपको यह घर में बनाना सिखाया जा रहा है, यह घर में बहुत ही शुद्ध, पौष्टिक और टेस्टी बन जाएगा। इडली को थोड़े से तेल में फ्राई करने के बाद हमें इडली को कलेक्ट कर लेना है और एक बर्तन में निकाल लेना है। तो आप देख सकते हैं हमारी इडली हल्की हल्की फ्राई हो गई है। हमें इसे जलाना नहीं है, बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, थोड़ा सा ही फ्राई करना है और हमें एक बर्तन में या एक थाली में इसे निकाल लेना है। तो आप देख सकते हैं हम अब इसे निकाल रहे हैं और ये इडली वैसे भी स्वादिष्ट लग रही हैं। आप इसे सॉस के साथ तो ऐसे भी खा सकते हैं, चटनी के साथ भी ऐसे ही खा सकते हैं और सांभर के साथ भी, लेकिन हम यहाँ बना रहे हैं मंचूरियन इडली ड्राई। तो आपको कुछ वेजिटेबल्स ले लेनी है, जैसे कि प्याज, टमाटर, शिमला मिर्च, उन्हें इस शेप में काट लेना है जैसा कि हमने आपको सुंदर सजा के बताया है। थोड़ी सी कटी हुई मिर्च, थोड़ा सा कटा हुआ लहसुन और अदरक भी आपको रख लेना है। अदरक और लहसुन आप किस सकते हैं किसनी से। अब हमें उसी फ्राई पैन या कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल डालना है। ऑयल मैं आपको बता चुका हूं कि ऑयल जो आप घर में यूज़ करते हैं वही यूज़ कर सकते हैं। तो थोड़ा सा ऑयल डालने के बाद हमें इसे गैस को चालू करके थोड़ा सा गर्म करना है। जब इसमें बुलबुले आने लगें तब हमें इसमें डालना है राई जीरा। तो राई और जीरा डालने के बाद इसे थोड़ी देर के लिए छोड़ देना है। हमने इसमें जो है थोड़ी सी काली तिली भी डाल लेनी है। काली तिली से फ्लेवर बहुत अच्छा आ जाता है। ज़्यादा नहीं, कुछ सेकंड इसे फ्राई करने के बाद हमें कटी हुई प्याज इसमें डाल देनी है। आपको पता होगा कुछ भी बनाते टाइम हमें कटी हुई मिर्च और लहसुन के साथ कटी हुई प्याज डालनी पड़ती है। तो हमने कटा हुआ लहसुन और कटी हुई प्याज और यहाँ पे थोड़ी सी कटी हुई मिर्च के साथ हमने इसे फ्राई करना चालू कर दिया है। अब ये हल्का सा ब्राउनिश हो जाएगा तो हम आगे बढ़ेंगे। आप देख सकते हैं ये हल्का सा ब्राउनिश हो गया है। अब जो हमारी कटी हुई शिमला मिर्च थी वो भी हमें इसमें डाल देना है। शिमला मिर्च आपको रेक्टेंगुलर बड़ी-बड़ी काटनी है या लंबी काटनी है, वह आप अपने हिसाब से काट सकते हैं। उसमें कोई ज़्यादा फ्लेवर या फिर ज़्यादा कोई ऐसी टेस्ट की बात तो है नहीं। लास्ट में हमें जो है इसमें अपने टमाटर भी डाल देने हैं। जो टमाटर हमने पहले से ही काट के रखे हुए थे वह टमाटर इसमें डाल दिए गए हैं। अब इसमें हमें स्वाद अनुसार नमक डाल लेना है। नमक स्वाद अनुसार आप कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। हमने मीडियम डाला है। थोड़ी सी हल्दी भी डाल देनी है। हल्दी बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है और पौष्टिक भी होती है। स्वाद अनुसार हमें इसमें लाल मिर्च डाल देनी है और उसके बाद धनिया पाउडर। थोड़ी देर इसे चलाने के बाद और इसे ढक के रखने के बाद हमें इसे खोलना है और फिर हमें देखना है। और ये जब हल्का सा फ्राई हो जाए तब हम आगे बढ़ेंगे। आप देख सकते हैं ये हल्का सा फ्राई हो गया है। आप वैसे तो इसे रोटी पराठे में लपेट के भी खा सकते हैं, लेकिन हमें और कुछ बनाना है क्योंकि हम मंचूरियन इडली ड्राई बना रहे हैं। इसमें हल्का सा टमाटो सॉस डाल लीजिएगा। टमाटो सॉस, केचप या किसान सॉस जो भी आपके पास अवेलेबल हो, जो भी आपके बाजू वाली दुकान में, सामने वाली दुकान में मिल जाए, आप ले आएँ। दो चम्मच इसमें डाल लें, उससे फ्लेवर एकदम बाजार वाला आ जाएगा, क्योंकि टमाटर और सॉस में अलग-अलग फ्लेवर होता है, अलग टेस्ट होता है। अब बारी आती है हमारे कटे हुए फ्राई किए हुए इडली की, वह भी हमें इसमें डाल देनी है। आप देख सकते हैं हमने सारी इडली इस फ्राई पैन में डाल दी है और अब हमें इसे चमचे से चलाना है। चमचा आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं और झारा भी कोई भी यूज़ कर सकते हैं। उसे इस प्रकार से चलाते रहिए, चलाते रहिए। थोड़ा सा हमें इसमें मैगी मसाला भी डाल लेना है, तभी तो वो वाला स्वाद आएगा जो आपको बाजार में मिलता है, ढाबे में, रेस्टोरेंट में, आपके फूड स्टॉल में मिलता है। लेकिन चूंकि हम वीडियोस घर में ही बनाते हैं और ऐसी सारी डिशेस बनाते हैं जो कि बाहर मिलती हैं, फूड स्टॉल और स्ट्रीट फूड में मिलती हैं, लेकिन वहाँ पे कोई गारंटी नहीं होती वह कितना अच्छा हो कितना सादा है। हो सकता है वह पुराना माल यूज़ कर रहे हों, पानी पता नहीं कैसा यूज़ कर रहे हैं। इसीलिए हम सारी चीज़ें घर में ही बना के आपको दिखाते हैं ताकि आप बना लें। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा मंचूरियन इडली ड्राई बन गया है। इडली ड्राई आपको प्लेट में परोस दिया गया है। ये कैसा लग रहा है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। हम तो ये हमेशा बना के खाते हैं, इसलिए हमें बताने की ज़रूरत नहीं है कितना टेस्टी है। खा के दिखाने की भी ज़रूरत नहीं है कि ये कितना टेस्टी है। ये बहुत ही टेस्टी लगता है दोस्तों।